आज यहाँ पे आये वे सभी भाईयों बहनों माताओं बुजर्गों आपको मेरा नमश्कार सबको मेरा प्रणाम अभी आप लोगों ने दुरगटना से पीड़त तीन लोगों की कहानिया सुनी काफी मारमिक कहानिया थी हम लोग दो ऐसे लोगों से मिले अभी जिनोंने एक तरह से फरिष्टे का काम किया और जब दुरगटना हुई तो उनकी जान बचाने का काम किया देड़ साल पहले ये स्कीम लागो हुई थी इसको हम लोगों ने पाइलेट बेसिस पे लागो किया था हम ये देखना चाह रहे थे कि इसमें क्या-क्या कठिनाईया आती है उन सबी कठिनाईयों को हम दूर करके प्रॉपरली हम इसको लाउंच करना चाहते थे जिस जो कि आज किया जा रहा है पिछले डेड़ साल के अंदर जैसा भी डॉक्टर साब ने बताया 3,000 से जादा लोगों की जान इस कीम के तहट बचाई जा चुकी है मुझे इस बात की बेहत खुशी है क्योंकि हमारा हम भी कोई नेता तो है नहीं हमें राजनीती करने तो आती नहीं है हम भी सरकार के अंदर सरकार में आने के पहले समाज सेवा का काम किया करते थे एंजीओ के जरिये अब हमें लगता है कि भगवान ने हमें सरकार में पहुँचा के वो ही समाज सेवा का काम बहुत बड़े स्तर पे करने का मौका दे दिया है पहले दिल्ली की एक जुगी बस्ति के अंदर मुद्दों पे कांग किया करते थे अब भगवान ने पूरी दिल्ली के अंदर कई लोगों के लिए सेवा करने का काम हमें दे दिया जिन लोगों के एक्सिडेंट हुए और जिनकी जान इस स्कीम में बची है ऐसे कई लोग मेरे पास आए उन्होंने अपनी अपनी कहानिया बताई तो एक अच्छा लगता है कि जो सरकारी पैसा है आप लोग टैक्स देके सरकार चलाते हो अभी तक लोगों का सरकारों पे से पार्टियों पे से विश्वास उठिया था लोगों को लगता था इतना टैक्स देते हैं हम लोग 24 घंटे मेहनत करते हैं टैक्स देने का क्या फाइदा होता है लोग देखते थे नेता चोरी करते हैं सरकारे चोरी करते हैं भष्टाचार होता है लेकिन अब पिछले चार-पांच साल से लोग देख रहे हैं कि हम टैक्स का पैसा दे रहे हैं तो काम आ रहा है अब लोगों को ये विश्वास हो रहा ह कलको मेरा एक्सिडेंट हो गया तो कम से कम सरकार है मेरी जान तुरंट बच जाएगी और कहा जाता है कि जो एक्सिडेंट के बाद पहला एक घंटा होता है जिसको गोल्डन आवर कहते हैं अगर उस एक घंटे के अंदर दुरगतना पीड़ित को अस्पताल पहुंचा दिया जाए तो उसकी जान बचने के 70-80% चांस जादा होते हैं जैसे जैसे टाइम बीटता जाता है वैसे वैसे उसकी सांस दीरे-दीरे कम होती जाती है वो गोल्डन आवर मेडिकल उसमें कहा जाता है कि सबसे जरूरी होता है उसमें हमने देखा कि जैसा भी प्यूशी ने भी बताया कि लोग डरा करते थे पहले किसी भी दुरगटना पेडित को अस्पताल मे ले जाने से उनके दो डर होते थे एक दर तो ये होता था कि मैं अस्पताल मे लेके गया और उन्होंने अगर दाखिल नहीं किया अक्सर अख़बारों में पढ़ते थे इस अस्पताल में ले गए अस्पताल वाले ने मना कर दिया फिर उस अस्पताल में ले गए उसने भी मना कर दिया तो आदमी सुचता था ये तो मेरे गले पड़ जाएगा मैं कहां कहां लेके जाओंगा कब तक मैं घुमूंगा तो लोगों को ये डर होता था और दूसरा डर होता था कि पुलिस वाले फिर तंग करेंगे दस बार मेर को बुलाएंगे अब ये दोनों डर खतम कर दिये सबसे पहले तो आप किसी भी अब आप को चिंता करने की जूरत नहीं इनमें जितने लोग लेके गए पुलिस ने उनका सबका साथ दिया पुलिस ने किसी को तंग नहीं किया तो पुलिस किसी को तंग नहीं करती है अपने दिमाग से इस बात को निकाल देना चाहिए पुलिस पूरा सहयोग करती है इस पूरे काम के अंदर तो अब मुझे मैं उमीद करता हूँ जैसे निर्भया का कांड हुआ था निर्भ्या में भी हमने पड़ा अखवारों के अंदर की वो एक घंटे तक सड़क के उपर पड़ी रही लोग आते जाते उसको देखते रहे किसी ने उसको उठा के अस्पताल के अंदर भरती नहीं कराया अभी पियूजी ने अपने भाई की घटना बताई कि किस तरह से 45 मिर्ट तक वो सड़क के उपर पड़ा किसी ने भी उनको अस्पताल के अंदर भरती नहीं कराया अगर इस किसम की लोगों को टाइम पर भरती करा दिया जाए तो मैं जो लगता है उन सब की जान बचाई जा सकती है तो ये जितने लोग जान बचा रहे हैं फरिष्टा और होता क्या है कहानियों में जो पढ़ा करते थे वो फरिष्टे क्या होते हैं फरिष्टे वो ही तो होते हैं जो जान बचाता है किसी के तो जिन लोगों की जान बची उन लोगों के लिए तो यही फरिष्टे थे जो उन लोगों को अस्पताल में लेके गए अगर यह अस्पताल में नहीं लेके जाते तो पता नहीं जान बच्चती की नहीं बच्चती तो मुझे बहुत खुशी आज इस स्कीम का एक फॉर्मल लॉंच किया जा रहा है फरिष् जाने के लिए दिल्ली सरकार को कितने भी पैसे खर्च करने पड़ेंगे हम पैसे खर्च करेंगे उसमें हम कोई कटौती नहीं करेंगे हमारे लिए एक एक जानकीमती है अब मैं चाहता हूं कि दिल्ली का एक एक नागरिक फरिष्टा बने दिल्ली का एक एक नागरिक के कसम कि अगर मेरे को सड़क पे कोई भी घायल मिल गया, अगर मेरे को सड़क दुर घटना पे, acid attack में, या जलने में कोई भी मिल गया, मैं किसम खाता हूँ कि मैं उसको जरूर nearest hospital में पहचाऊँगा, चाहिए उसके लिए मैं मैं मिरे को उस दिन की सारी appointment cancel करनी पड़े कुछ भी करना पड़े लेकिन मैं उसको तुरंत अस्पता लेके जाओगा और खास तोर से दिल्ली में सारा दिन ओटो वाले भाई और टैक्सी वाले भाई खूब पूरा दिन चलते हैं उनसे तो मैं specially कहना चाहता हूँ कि हर आटो वाला और हर टैक्सी वाला दिल्ली का फरिष्टा बने कसम खाए कि कहीं उसे कोई अगर दुरगटना मिली तो हम उसको जरूर उसकी जान बचाने के लिए हम तन मन धन से उसके लिए काम करेंगे बहुत बहुत शुक्रेए